के खिलाफ हो गया, जो ऑपोजिशन, पूरा देश नहीं पूरा ऑपोजिशन एक आदमी के खिलाफ हो गया।
राधिका खेड़ा जी, एक इंपॉर्टेंट खबर आपको दे दें, एक इंपॉर्टेंट अपडेट है। पांच बजे कांग्रेस Press Conference करने वाली है। इधर आप देख रहे हैं लगातार समाजवादी पार्टी की तरफ से, आरजेडी की तरफ से कहा जा रहा है कि कई जगहों पर काउंटिंग स्लो की जा रही है और यहां 5 बजे कांग्रेस की Press Conference होने वाली है। इस Press Conference में किन बातों पर जोर दिया जाता है, क्या कहा जाता है, इस पर निगाह रहेगी। लोकेश जिंदल के पास शायद थोड़ा बहुत इसकी हिंट्स पहुंच गई हों। लोकेश जिंदल,
देखिए, मैंने बहुत ही स्पष्टता से पहले ही कह दिया था दो दिन पहले कि यहां पर हंग पार्लियामेंट जैसी स्थिति निर्माण होने वाली है और जो अब निर्माण होगी, क्योंकि जेडीयू के पास और उसके कार्यकर्ताओं के पास वैचारिक तौर पर भाजपा के साथ सरकार बनाने का कोई तुक नहीं है। और पहली नेचुरल इंक्लिनेशन जेडीयू की यही रहेगी कि वो
अरे भाई, तो मान लिया ना कि जेडीयू, एक मिनट के लिए मान भी लिया हमने कि आपके आपके
इनको नंबर जुड़वाइए जरा।
इंडिया के साथ,
हाँ के जो ना वो कहते हैं ना मुंगेरी लाल के हसीन सपने अगर सच भी हो गए, सच भी हो गए तो भाई 200 अगर 300 सीटों में 15 सीटें माइनस कर लीजिए आप, तो भी 285 सीटें हैं भाई, सरकार बनाने के से, से ज्यादा सीटें हैं उनके पास।
देखिए ये ना तो सपने हैं, देखिए अभी दो सौ तिरानवे का जो आंकड़ा है ये कब दो सौ पिचासी तक घट जाए इसकी आप कल्पना कर सकते हैं।
हाँ, और और इसकी क्या गारंटी है कि आपकी जो दो, हाँ हाँ, और आप
310 ना पहुंच जाएगा, 320 ना पहुंच जाएगा।
तो, तो मेरा कहना यही है, मेरा, मेरा कहना यही है कि स्थिति जो है, स्थिति निर्धारित नहीं है।
और नहीं, और इसकी भी क्या गारंटी है कि आपकी जो दो सौ, दो सौ तीस दिख रही है 230 ही रहेगी, इसकी क्या गारंटी है? वो भी कम हो सकती है।
तो मैं यही कह रहा हूं, स्थिति निर्धारित नहीं है, अभी कुछ भी एकदम डेफिनेट तौर पर नहीं कहा जा सकता। और भाजपा इस वक्त जो, अ, प्रीवियस सरकार में थी उसके लिए एक बहुत बड़ा नुकसान है और इस पर नेचुरल इंक्लिनेशन यही रहेगा कि टीडीपी और जेडीयू इंडिया अलायंस के साथ जाकर गठबंधन स्थापित करेगा।
महेश शर्मा जीत गए, खबर हम आपके सामने यहां फ्लैश कर रहे हैं। गौतम बुद्ध नगर से भारतीय जनता पार्टी बड़ी जीत की ओर, और ये बड़ा निर्णायक उन्होंने एक तरीके से ये मार्जिन बना लिया है और इसलिए लग रहा है कि अब ये जीत तय है। गौतम बुद्ध नगर से भारतीय जनता पार्टी बड़ी जीत की तरफ जा रही है। महेश शर्मा यहां से कुछ ही देर में औपचारिक तौर पर आ, निर्वाचित घोषित किए जा सकते हैं।
और, और जो लोकेश जिंदल कह रहे हैं, मैं उसमें एक चीज जोड़ना चाहता हूं। जो लोग अभी सुबह से चैनल्स देख रहे होंगे और इस काउंटिंग के आंकड़ों पर नजर रख रहे होंगे, उनको एक बात स्पष्ट दिख रही होगी आ, आ, दिनेश, और मुझे लगता है कि हमारे सारे पैनलिस्ट को भी दिख रहा होगा कि अगर पिछले चार घंटों से आप देखें तो जो टॉप टैली है, जो आंकड़ा है, वो मोटे तौर पे दो से तीन परसेंट से ज्यादा इधर उधर नहीं हुआ है।
नहीं बदला है।
मतलब मान लीजिए मैक्सिमम पांच परसेंट, पांच परसेंट से ज्यादा नहीं हुआ।
एक और बड़ी खबर आ रही है सर, एक और बड़ी खबर आ रही है, वो जरा मैं अनाउंस कर दूं, उसके बाद इस चर्चा को आगे बढ़ाते हैं।
हाँ
फैजाबाद में इंडी तेरह हजार वोट से आगे चल रहा है, मतलब अवधेश वहां लल्लू सिंह से तेरह हजार वोट से आगे चल रहे हैं फैजाबाद में। और लोकेश जिंदल के हंसने की आवाज भी मुझे पार्श्व में सुनाई दे रही है। लेकिन आ, मैं मैं जरा अभिषेक झा के पास एक बात लेकर जाऊंगा।
हम्म।
दे, हाँ ठीक है, ठीक है,
नहीं, मैं यही जो बात कह रहा था इसी सवाल को लेकर जाना चाहिए कि भाई अगर आप देखें कि पिछले चार घंटे में 290 से लेकर और 300 के बीच में आंकड़े जो है वो एनडीए के, एनडीए के बने हुए हैं, और अगर आप देखेंगे तो 225 से लेकर के।
हम्म, बहुत नहीं बदला।
बीच में, यानी कि 10 सीटों से ज्यादा का हेरफेर नहीं दिख रहा है पिछले चार घंटे में। यह एक बहुत मेजर, तो मुझे लग मैं अगर, अगर, अगर मैं अगर गलत कह रहा हूं तो भाई अगर इसका कोई दूसरा आधार बताएं कि अगर पिछले चार घंटे में दस सीटों से ज्यादा का फर्क नहीं दिखा है आंकड़ों में, तो अगले चार घंटे में और क्या हो सकता है, आप इसी से अंदाजा लगा सकते हैं।
ये फ्रीज होने की तरफ जा रहा है क्या? हाँ।
तो मैं कह रहा हूं कि अगर उस हिसाब से अगर देखें कि अगर पांच दस सीटें ऊपर नीचे भी हो जाती हैं तो भी क्या फर्क पड़ जाएगा इस पूरे जनादेश को समझने में। मैं उसको इस, इस, इसको समझना चाहता हूं।
इसका जवाब लोकेश जिंदल जल्दी से दीजिए।
और जेडीयू के पास पंद्रह सीटें हैं, इकतीस सीटों के द्वारा ही NDA सरकार स्थापित कर पा रही है।
हम्म, ठीक है।
अगर दो सौ तिरानवे में ये इकतीस सीटें आप माइनस कर दें तो NDA का टैली 260 तक आ जाता है, जो बहुत दूर है।
हाँ।
तो कहने का तात्पर्य यह है कि NDA बहुत स्टेबल कंडीशन पर नहीं है और जेडीयू अगर इंडिया गठबंधन के साथ जाता है तो बहुत हाई प्रोबेबिलिटी होगी कि टीडीपी भी जेडीयू के मुताबिक इंडिया गठबंधन के साथ जाकर।